आस्ट्रिया की राज्थानी वियना की रिंग स्ट्रीट यूरोप के प्रसिद बुलेवारों में शामिल है इसे 1500 साल पहले समराट फ्रांस यॉसिफ प्रथम के शासन में बनाये गया था आया देखते हैं कितनी बदली है रिंग स्ट्रीट इन 1500 सालों में रिंग स्ट्रीट की पहली हाइलाइट होफबुर्ग यहां सदियों तक हाब्सबुर्ग राजगराने के राजा रहा करते थे अब देश के राश्ट्रपती रहते हैं इस स्क्वेर की खास बात ये है कि ये दोनों आर्ट और नेचर म्यूजियमों से घिरा हुआ है जो एक जैसे दिखते हैं यहां एक मज़िदार बात भी है मारिया थेरेजिया की मूर्ती जिसका दाहिना हाथ आर्ट म्यूजियम की और इशारा करता है आर्ट हिस्ट्री म्यूजियम को रिंग स्ट्रीट के महतुपुर्ण समारकों में गिना जाता है इसका निर्वान समराट के काल में हुआ था और इसमें साथ हजार साल की कलाकृतियां जमा है पहले रिंग स्ट्रीट 20 मीटर मुची दीवारों से घिरे सैनिक कमपाउंड में हुआ करती थी 1857 में समराट फ्रांस योजेफ ने इलाके को बनाने का आदेश दिया और ये वियना का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट बन गया वियना की रिंग स्ट्रीट सेक्ड़ों साल में समय के साथ बहुत बदली है पहले यहां संबरांत और उचवर्ग के लोग टहलने आया करते थे फिर ये सब के लिए खुल गई और अब तो यहां बहुत जादा ट्रैफिक है लेकिन साइकल के अच्छे रास्ते भी हैं और अभ की बेकरी है 1847 से यहां खास पेस्ट्री मिलती है जिसे कभी समराट भी खाया करते थे